हेलो रिवान, वेलकम टो फार्मरोक्स यूट्यूब चैनल, फार्मरोक्स के यूट्यूब एज्यूकेशनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डीटेल में स्टडी करेंगे मेडिसिन फार वर्टिगो मतलब कि चक्कर के इलाज में हम कौन से मेडिसिन स्वागेरा को यूज करेंगे कि किसी परसन को समझो कि चक्कर आ रहा है तो कौन से मेडिसिन स्वागेरा यूज किया जाते है उसके इलाज में तो डीटेल में सिखते हैं ये वीडियो लेक्चर में about the medicines for vertigo तो अगर आपके पास Android phone है तो Android app डाउनलोड करें iPhone user है तो App Store पर से डाउनलोड कर सकते हैं लिंक आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो सबसे पहले जो चक्कर आते है वो concept को समझे कि चक्कर आना मतलब की senses of feeling of balance off balance मतलब की हमारे body का जो संतोलन है वो लगता है कि आपको बिगड रहा है और आपको ऐसा लग रहा है कि आपके आसपस जो है वो पूरी दुनिया जो है वो गूम रही है इसा आपको फिल होता है कि जिसको हम medical term के अंदर कहते हैं vertigo तो simple concept यह है कि vertigo is a sensation of feeling of balance मतलब कि आपके body का balance जा रहा है इसा आपको लग रहा है और आपको फिल हो रहा है कि आपके आसपस रही जो दुनिया है वो पूरी गूम रही है कि आप जो है वो पूरा गूम रहा है मतलब कि spinning हो रही है आपके body पूरी या फिर आपके आसपस रही जो पूरी दुनिया गूम रही है ऐसा आपको जो है वो feel होता है कि जिसको हम कहते है vertigo तो vertigo में special यह है कि आपको ऐसा feel होता है कि आप जो है वो move कर रहा है गूम रहा है बट actual में ऐसा नहीं होता because directly यह जो संतुलन बिगडने की जो बात है वो reason होता है कि जैसे motion sickness के अंदर आपको feel होता है नौजय वमिटिंग जैसा तो ऐसे ही feeling जो है वो start होते है vertigo के अंदर and आगे जो उसका हम दूसरे concept समझे तो sensation of feeling dizzy मतलब कि आपको dizziness जैसा ज्यादा feel लग होता है vertigo के अंदर and feeling as the room or object around them are spinning and moving के आपके आप समझे कि room के अंदर बेठे तो आपको ऐसा लगा कि पूरा room जो है वो गूम रहा है या फिर आपके आस पस रहे जो भी कोई object से वो सब आप जो है वो spinning कर रहे है या फिर वो movement कर रहे है आपको ऐसा feel होता है कि जिसको हम कहते है चक्कर आना और medical time है उसके लिए vertigo तो vertigo के जो हम symptoms देखे तो mainly उसके अंदर जो inner ear के अंदर जो problem होता है उसके current person को problem होता है brain के अंदर समझे कोई problem है या फिर sensory nerve supply के अंदर जो problem होत है तब भी किसी person को जो है वो चक्कर आते है तो चक्कर आने के जो कुछ reason हम देखे तो सबसे पहले तो जो ear infections होते है कि inner ear या फिर brain के अंदर कोई problem है तो भी person को जो है वो चक्कर आ सकते है and it is not an illness but it is a symptom ये चक्कर आना कोई बीमारी नहीं है बट symptom है कि आपके body के अंदर द येर जो हम कहते है तो ear जो है उसके अंदर जो fluid होता है वो proper balancing का काम करता है हमारी body के अंदर बट वहाँ पर समझो कि कोई infection हुआ है middle ear के अंदर infection है या फिर inner ear के अंदर infection है तो भी person को जो है वो चक्कर आते है and many different condition can also cause the vertigo not only the infection of ear but दूसरे भी बहुत सारे ऐसे condition है कि जिसके करण आपको जो है वो चक्कर आ सकते है जैसे कि आपके आसपास समझो कि काफी loud noises थे कि आप ऐसे area में रह रहे है कि आपके आसपास जो है वो काफी noise रहता है तो loud noises के करण भी समझो कि inner ear के अंदर संतुल अंजम जो कि बिगरता है तो भी ये problem हो सकता है inflammation समझो कि है body के body के अंदर काफी weakness से आपके fatigue की condition है तो भी लोगों को जो है वो चक्कर आते है फिर neck और head injury कि head के अंदर आपको injury है viral infection के दौरान भी लोगों को चक्कर आते है फिर bacterial infection में भी चक्कर आते है fluid shift हो जाता है body के अंदर nerve crystal जो है वच्चे से काम नहीं करते nerve supply सही से नहीं मिलती मत तो भी या फिर brain के कुछ parts के अंदर को infection है meningitis जैसा है तो भी आपको जो है वो चक्कर आ सकते है तो यह सब है अलग अलग reasons कि जिसके करन आपको चक्कर आते है तो उसमें सबसे बड़ा एक reason रहता है कि vestibular neuritis के जिसके अंदर क्या होता है कि जो vestibular nerve होती है कि जो main neuron होती है क जो यह हमारे ear के साथ associated होती है तो यह जो ear है inflammation देख सकते कि यह ear के अंदर यह पीछे की और यह nerve supply और यह जो red color का portion किया हुआ है यहाँ पे क्या होता है कि यह vestibular nerve का inflammation हुआ है वहाँ पे सुजन हुआ है और यह main neuron है कि जो send करती है messages to the brain that help to control the balance कि हमारी body का जो सम्तुलन रहता है balance के लिए जो जरूरी जो impulses जाते है हमारे ear से brain के तरब तो वो असर उसके उपर असर पड़ता है specially यह vestibular neuritis के अंदर तो यह भी एक reason बनता है कि जब specially आपको ear related infection होता है कि simply आप एक ही वर्ड याद रखोगे तो भी आपके लिए कि ear infection होता है तो भी आपको चक्कर आ सकते कि अगर आपको बार बार चक्कर आ रहे है तो एक बार आपको ENT specialist को भी जरूर से दिखाना चाहिए कि जिससे पता चला है कि वो चक्कर आने का reason यह ear infection तो नहीं है तो वो आपको पता लगाना चाहिए फिर उसके symptoms तो आपको पता है कि balance problem होता है headache होना start हो जाता है a sense of motion sickness जिससा फिल होता है nausea vomiting होता है ringing in the ear and call tinnitus कि आपको ear में ringing जिससे भी कई बार फिल होता है vertigo के अंदर feeling of fullness in the ear कि आपके ear के अंदर काफी कुछ भरा हुआ है काफी full हो चुका है ear की जो कैनल होती है वो ऐसा feel होता है आपको headache मतलब कि सरदर start हो जाता है and nistagmus मतलब कि eyes move uncontrollably usually from side to side मतलब कि आपकी जो आखे है उसकी जो movement है वो उसके उपर proper control नहीं रहता तो यह सब symptoms देखने को मिलते है तो आप जानते है medicines कि कौन से अलगलग medicine से vertigo का iliaz होता है कि आपको चक्कर आते है तो यह symptom को ह काफी popular है उसके एलाज में जैसे की diaphin hydromine के जो tablets आते है वो जो है वो person को prescribe किये जाते है cyclizine के tablet आते है फिर maclizine है promethazine है sinarizin है and flunarizin तो यहाँ पर देख सकते है कि maclizine hydrochloride के यह tablet की जिसके उपर लिखा है anti word word मतलब कि specially जो short form है vertigo के लिए तो vertigo के सामने जो medicines बतलब कि anti vertigo medicine हो गई यह सब तो anti vertigo medicine की जो Pfizer बनाती है anti word करके और इसके अंदर main जो कोई salt form हम कहे है salt composition तो वो है maclizine hydrochloride पचास miligram strength में यह tablet available होता है और यह काफी असरदारक सावत होता है कि जब आपको चक्कर वगर आते हैं फिर sinarizin के भी यह tablets available होते हैं फिनारक जन के अंदर कि जो 25 mg के tablets होते हैं कि जो motion sickness में भी यूज होते हैं और यह vertigo की इलाज में भी यूज किये जाते हैं फिर motion sickness medicines such as maclizine and diazepam may reduce the spinning senses and help to control the nausea and vomiting तो जैसे मैंने अभी बात की कि जो motion sickness में यूज होने वाले maclizine है promethazine की जिसका famous brand name है mm करके की जो sipla बनाती है तो वो भी काफी असरदार साभित होते हैं यह anti nausea है promethazine की जो nausea vomiting के अंदर भी काफी use होता है और maclizine motion sickness में हम यूज करते हैं तो यह भी आप use कर सकते की जो सिर्फ आपको एक ही tablet लेनी होती कि जब चक्कर आने पर एक tablet जो है वो person जो है वो specially use करता है फिर सबसे ज़्यादा popular कोई medicine का है तो वो है betahistin तो betahistin is a medicine used to treat the symptoms of manures disease manures disease में क्या होता है कि इसका एक main symptom होता है कि चक्कर आना कि जब किसी को manures disease होता है तो चक्कर आते है फिर जो inner ear infections होते हैं उनमें भी यह symptom बनता है चक्कर आना उस वक्त यह tablet जो है वो prescribe किया जाते है और manures disease में क्या होता है कि dizziness जैसा फिल होता है vertigo and ringing in the ear कि जिसको हम कहते है tinnitus तो यह सब symptoms होते हैं कि specially infection होता है ear related तो उसके इलाज के अंदर दूसरे medicines के साथ यह चक्कर के जो symptom होते हैं उसको कम करने के लिए बीटा हिस्टिन दिया जाता है और it is an anti-vertigo medication सबसे popular जो का हम देखे तो वो है बीटा हिस्टिन के जिसके वर्टिन करके है वर्टिफॉल करके बहुत सारे उसके brand name आपको पता होगा widely used and prescribed to cure vertigo and its symptom and available in strength are 8 mg and 16 mg 8 mg और 16 mg दोनों strength में यह available होते हैं और usually एक ही tablet आपको use करनी है यह भी कि जब आपको चक्कर आते है फिर बात करें सिन्ना रिजिन के तो सिन्ना रिजिन भी एक anti-histamine है और वो भी use होता है चक्कर के जो symptom से उसको control करने के लिए and effective in control of motion sickness और इसके हम strength देखे तो 15 mg में भी वो use होता है 20 mg भी आता है and 25 mg तो उसमें main यह है कि समझे कि 15 mg से ही आप start कर सकते है lower dose से कि अगर person को lower dose से ठीक हो जाता है एक ही tablet से 15 mg की तो 20-25 mg के यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है बड़ समझे कि 15 mg का resistance आ चुका है उससे ठीक नहीं हो रहा है तो फिर आप 20 mg यूज़ कर सकते हैं और 20 mg से भी control नहीं हो रहे है चक्कर के symptom तो आप फिर higher dose 25 mg यूज़ कर सकते हैं बड़ यूज़ स्टार्ट करें lower dose से की जिससे कोई side effects वगरा नहीं हो फिर जो है एंटी वर्ड की जो हमने starting में बात की थी और फिनार्जन तो एंटी वर्ड के अंदर maclezine hydrochloride है और फिनार्जन के अंदर आपको पता है कि प्रामेथाजन है और यह powerful antihistamine से की जो nausea को भी treat करते हैं vomiting को भी treat करते हैं dizziness की जो motion sickness के symptom से और also the vertigo की जो चक्कर आते हैं antivertis also used to reduce the lightheadedness, dizziness and loss of balance की जिसको हम कहते हैं vertigo caused by the diseases that affect the inner ear कि ऐसे diseases की जो mainly inner ear का affect करते हैं तो उस वक्त यह tablets जो है वो दिये जाते हैं फिर prochlorperazine की जो हम बात करें तो उसका यह famous brand name है stematil 5 mg के tablets prochlorperazine and sunofy जो है वो उसको यू बनाता है oral use के लिए ही है यह and promethazine hydrochloride के यह mouth dissolving tablet भी अवेलेबल है की जिसके उपर लिखा है यह MD मनला कि जस्ट आपको oral cavity के अंदर ही रेखना होता है और automatically वो आपकी oral cavity में ही dissolve हो जाएगी तो यह क्या करता है dopamine जो होता है उसको block करता है और उस तरह से अपनी pharmacological action देता है so you can take the procloparazine to treat motion sickness, filling of dizziness and available in 5 mg strength सिर्फ 5 mg के यह tablet available होते है और काफी अफसर दारक होते है कि जब आपको चक्कर आते है home remedies के बाद करें तो चक्कर आतने वक्त समझों कि यह medications आपके पास available नहीं है तो घर पे भी जो घर ले नुसकों को यूज़ करके आप चक्कर को कम कर सकते है तो उसके अंदर आप आमला या फिर आमला powder को यूज़ कर सकते है coriander seed को यूज़ कर सकते है फिर जिसको हम धनिया कहते है फिर natural juices आप ले सकते है कि orange है mango जैसे natural juices ले सकते है water ले सकते है exercise कर सकते है yoga वगेरा ginger and lemon तो सबसे powerful हमका है तो चक्कर आने पर आप ginger खा सकते है या फिर उसको prevent करने के लिए home remedies जो है वो ज्यादा तर क्या करेगे ये problem को prevent करेगे कि समझे कि आपको चक्कर आने का थोड़ा ऐसा start होता है तो अगर समझे कि आपके body के अंदर fluid balance कम हो चुका है तो आप पानी पीते है तो उससे fluid balance फिर से बन जाता है natural juices भी यही काम करते है फिर exercise healthy आप करते है योगा करते तो उससे meditation जिसा भी आपको मिलता है और ये meditation के कारण भी कई बार चक्कर जो है वो कम होते है lemon tea भी आप ले सकते कि जब आपको चक्कर वगर आते तो वो भी जो ये symptoms होते है vertigo के वो कम कर देता है and सबसे useful ginger तो ये भी सबसे powerful रहता है आपके लिए तो ये था special lecture about the medicines for a vertigo thank you for watching join कर सकते है whatsapp group access कर सकते है study material test series video lecture farmer rocks के आप उपर android user है तो android app download करे iphone user app store पर से download करे link आपको description box के अंदर मिल जाएगी so good luck and all the best